हेलो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत करते हैं हम आपका हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। आज का यह वीडियो बेहद ही खास होने वाला है। यह IPL 2024 का इकहत्तरवां मुकाबला होने वाला है। बता दें कि लीग चरण के मुकाबले खत्म हो चुके हैं, आज से प्लेऑफ के मुकाबले खेले जा रहे हैं। यह मुकाबला kolkata नाइट राइडर्स और सनराइज hydrabad के बीच में आज यानी कि 21 मई को शाम साढ़े सात बजे से खेला जाएगा। वहीं आपको बता दें कि यह मुकाबला नरेंद्र मोदी स्टेडियम अहमदाबाद में खेला जाएगा। यह QUALIFIER 1 होने वाला है। इसका मतलब है कि कोई भी टीमें अगर यह मुकाबला जीतती है तो वह सीधे फाइनल तक का सफर करेगी। इसके अलावा अगर कोई टीम यह मुकाबला हार जाती है तो उसे एक मौका मिलेगी QUALIFIER 2 खेलने के लिए। तो आइए बिना देरी किए हुए मुकाबले पर ही आ जाते हैं। हम आपको बता दें कि इस मुकाबले को लेकर के हम आपको सारे रिकॉर्ड्स बताएंगे, चूंकि लीग चरण के भी सारे मुकाबले खत्म हो चुके हैं, ऐसे में उनके रिकॉर्ड्स, इसके अलावा अब तक इन दोनों टीमों के प्लेऑफ में खेले जाने के रिकॉर्ड्स के बारे में भी बताएंगे, हेड टू हेड रिकॉर्ड्स बताएंगे, दोनों टीमों की प्रोबेबल प्लेइंग 11 के बारे में बताएंगे, रिसेंट मैचों में अच्छे प्रदर्शन कर रहे गेंदबाजों और बल्लेबाजों के बारे में भी बताएंगे। इतने रिकॉर्ड्स को जानने के बाद उम्मीद है कि आप बना पाएंगे एक अच्छे fantasy playing 11। तो चलिए बिना देरी किए वीडियो पर आ जाते हैं और जानते हैं आज पिच रिपोर्ट के बारे में। चूंकि हमने जैसा कि आपको बताया कि यह मुकाबला अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जाएगा। बता दें कि अहमदाबाद के नरेंद्र मोदी स्टेडियम में बल्लेबाजों का दबदबा आपको साफ तौर पर देखने को मिलता है। यहाँ के पिच में गेंदबाजों के लिए कुछ खास नहीं होता है, ऐसे में यहाँ हाई स्कोरिंग मुकाबला देखने को मिल सकता है। अगेन चूंकि यह क्वालिफायर मुकाबले हैं इसीलिए प्रेशर वाला मैच होता है, तो थोड़े कम स्कोर आप बनते देख सकते हैं। इसके अलावा यहाँ की पिच जो है सो स्पिन गेंदबाजों के लिए रन रोकना आसान नहीं होता, वहीं तेज गेंदबाजों को थोड़ा सा बाउंस मिलता है जिससे बल्लेबाजों को तकलीफ हो सकती है। अगर पिच रिकॉर्ड्स के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें कि यहाँ आईपीएल के इतिहास में अब तक 33 मुकाबले खेले जा चुके हैं, जिसमें बैटिंग फर्स्ट करते हुए 15 मुकाबले जीते, बैटिंग सेकंड करते 18 मुकाबले जीते गए। वहीं हाईएस्ट टोटल 233 रन का रहा है, 3 विकेट के नुकसान पर। वहीं लोवेस्ट टोटल 89 रन का रहा है। हाईएस्ट चेज जो है सो 205 रन किया गया है। वहीं एवरेज फर्स्ट इनिंग स्कोर 173 रन किया गया है। आपको बता दें कि हाईएस्ट चेज जो 205 रन चेज किया गया है वह KKR ने ही किया है। अगर दोनों टीमों की एक प्रोबेबल प्लेइंग 11 के बारे में बात कर ली जाए तो हम शुरुआत KKR से करते हैं। आपको बता दें कि KKR के एक प्रोबेबल प्लेइंग 11 में आपको दिख सकते हैं कप्तान shreyash iyer, विकेट कीपर में आपको यहाँ रहमानुल्लाह गुरबाज दिखेंगे क्योंकि फिल सॉल्ट अब टीम का हिस्सा नहीं है। इसके अलावा आप वेंकटेश अय्यर को देख सकते हैं, नीतीश राणा हो सकते हैं इस टीम में शामिल, Andre Russell, Rinku Singh, Ramandeep Singh, Sunil Narine, Mitchell Starc, Harshit Rana, Varun Chakravarthy. वहीं आप इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पर वैभव अरोड़ा को उम्मीद कर सकते हैं। अगर hydrabad की प्लेइंग 11 के बारे में बात कर ली जाए तो आपको बता दें कि इसमें शामिल रह सकते हैं कप्तान pat cummins, वहीं Travis Head, Abhishek Sharma, Heinrich Klaasen, Nitish Reddy, Shahbaz Ahmed, Abdul Samad, Mayank Markande, Bhuvneshwar Kumar, Jaydev Unadkat, Sanvir Singh. वहीं आपको इम्पैक्ट प्लेयर के तौर पर टी नटराजन दिख सकते हैं। अगर दोनों टीमों की हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें आईपीएल के इतिहास में दोनों टीमों ने अब तक 26 मुकाबले खेले हैं एक दूसरे के खिलाफ, जहां KKR ने सबसे ज्यादा 17 मुकाबले जीते हैं, वहीं hydrabad ने महज 9 मुकाबले, हाईएस्ट टोटल KKR का hydrabad के खिलाफ 208 रहा है, वहीं hydrabad का KKR के खिलाफ 228। लोवेस्ट टोटल KKR का hydrabad के खिलाफ 130 रहा है, वहीं hydrabad का KKR के खिलाफ 115। सबसे ज्यादा रन बनाने के मामले में KKR की तरफ से hydrabad के खिलाफ नीतीश राणा ने बनाए हैं चार सौ बानवे रन। वहीं hydrabad की तरफ से KKR के खिलाफ डेविड वार्नर ने छह सौ उन्नीस रन बनाए हैं। हालांकि डेविड वार्नर अब टीम का हिस्सा नहीं है। वहीं KKR की तरफ से hydrabad के खिलाफ सबसे ज्यादा विकेट चटकाए हैं रसेल ने उन्नीस विकेट। वहीं hydrabad की तरफ से KKR के खिलाफ सबसे ज्यादा विकेट चटकाए हैं भुवनेश्वर कुमार ने चौबीस विकेट। ये तो रही दोनों टीमों के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स के बारे में, लेकिन चलिए जान लेते हैं दोनों टीमों की प्लेऑफ में कैसे प्रदर्शन रहे हैं। शुरुआत हम KKR से करते हैं। बता दें कि KKR ने अब तक अपने आईपीएल के करियर में तेरह बार प्लेऑफ मुकाबले खेले हैं, जिसमें आठ में जीते हैं, पांच में हारे हैं। बता दें कि पहला प्लेऑफ KKR ने खेला था दो हज़ार ग्यारह में, जो कि एलिमिनेटर मुकाबला था मुंबई इंडियंस के खिलाफ। यह मुकाबला KKR हार गई थी। आखिरी प्लेऑफ मुकाबला दो हज़ार इक्कीस में खेला था, जो कि फाइनल मुकाबला था चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ। यह भी मुकाबला KKR हार गई थी। hydrabad की बात की जाए तो आपको बता दें कि अपने करियर में hydrabad ने अब तक ग्यारह प्लेऑफ मुकाबले खेले हैं, जिसमें पांच में जीते हैं, छह में हारे हैं। फर्स्ट प्लेऑफ मुकाबला दो हज़ार तेरह को खेला था, जो कि एलिमिनेटर था RAJASTHAN ROYALS के खिलाफ। यह मुकाबला hydrabad हार गई थी। वहीं लास्ट प्लेऑफ मुकाबला दो हज़ार बीस में खेला है, जो कि QUALIFIER टू था दिल्ली कैपिटल्स के खिलाफ। यह मुकाबला भी सनराइज hydrabad हार गई थी। इसके अलावा हम आपको बताते चले कि दोनों टीमों ने अब तक तीन बार एक दूसरे के खिलाफ प्लेऑफ में मुकाबले खेले हैं। इस दौरान भी KKR का पलड़ा भारी रहा है। बता दें कि KKR ने दो बार इस दौरान जीत दर्ज की है, वहीं एक बार सनराइज hydrabad के नाम जीत दर्ज हुई है। अगर दोनों टीमों के रिसेंट मैचों के प्रदर्शन के बारे में बात कर ली जाए तो हम शुरुआत KKR से करते हैं। KKR ने अब तक लीग मैच चौदह खेल चुके हैं, जहां नौ में जीती है, तीन में हार मिली है। हाईएस्ट स्कोर इस सीजन दो सौ बहत्तर है, वहीं लोवेस्ट स्कोर एक सौ सैंतीस रन। KKR के टॉप थ्री रन स्कोरर इस सीजन सुनील नारायण रहे हैं चार सौ इकसठ रन, फिल सॉल्ट चार सौ पैंतीस रन, shreyash iyer दो सौ सतासी रन। वहीं टॉप थ्री विकेट टेकर में वरुण चक्रवर्ती रहे हैं अठारह विकेट के साथ, हर्षित राणा सोलह विकेट और सुनील नारायण पंद्रह विकेट। अगर hydrabad के रिसेंट मैचों के प्रदर्शन के बारे में बात कर ली जाए तो हम आपको बता दें hydrabad ने भी इस सीजन अब तक चौदह मुकाबले खेले हैं, जिसमें आठ में जीते हैं, पांच में हार मिली है। हाईएस्ट स्कोर दो सौ सतासी है, वहीं लोवेस्ट स्कोर एक सौ बासठ। टॉप थ्री रन स्कोरर में ट्रेविस हेड है पाँच सौ तैंतीस रन के साथ, दूसरे नंबर पर अभिषेक शर्मा चार सौ सड़सठ रन के साथ, वहीं तीसरे नंबर पर हेनरिक क्लासन तीन सौ इक्यासी रन के साथ। टॉप थ्री विकेट टेकर में टी नटराजन सत्रह विकेट के साथ पहले नंबर पर, pat cummins पंद्रह विकेट के साथ दूसरे नंबर पर, वहीं तीसरे नंबर पर भुवनेश्वर कुमार ग्यारह विकेट के साथ। तो दोस्तों उम्मीद है कि हमने आपको वह सारे रिकॉर्ड्स बताए जिनकी मदद से आप बना सकते हैं परफेक्ट fantasy playing 11. मिलते हैं फिर एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए लेते हैं आपसे विदा। धन्यवाद।